2022 के सभी महत्वपूर्ण पुरस्कार और सम्मान काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो फ्रेंड्स, वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, यकीन मानिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते थे दो हज़ार बाईस के पुरस्कार टॉपिक से, वो मैंने अपने इस वीडियो में ऐड कर दिए हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 में लगातार छठी बार किस शहर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश का जो फ्रेंड इंदौर शहर है, इस शहर को लगातार छठी बार स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है, ये आपको याद रखना है। वहीं फ्रेंड्स, अगर आपसे ये पूछा जाए कि बड़े राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा बना है, आपका आंसर मध्य प्रदेश होगा। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि छोटे राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा है, त्रिपुरा बना है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2022 से किस अभिनेत्री को सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, आशा पारेख। आशा पारेख जी को फ्रेंड्स दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है, फिल्म जगत का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार माना जाता है। और फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो 2022 में जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया ये कौन सा संस्करण था, तो आपका आंसर होगा ये बावनवां संस्करण था। अगर पूछा जाए कि किस वर्ष के लिए ये पुरस्कार प्रदान किया गया है, तो आपका आंसर होगा फ्रेंड्स वर्ष 2020 के लिए दिया गया है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, जो कि दिया कब गया है, 2022 में। किनको दिया गया है? आशा पारेख जी को। और अगर पूछा जाए एग्जाम में कि पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किनको मिला था, 1969 में देविका रानी को मिला था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने बाजरे की खेती को बढ़ावा देने के लिए पोषक अनाज पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य ने फ्रेंड्स पोषक अनाज पुरस्कार 2022 जीता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किस महिला पत्रकार ने व्याख्यात्मक रिपोर्टिंग और कमेंट्री की श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, फहमीदा अजीम। फहमीदा अजीम जो कि बांग्लादेश की हैं, इनको पुलित्जर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। और फ्रेंड्स, आपसे एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि जो पुलित्जर पुरस्कार है ये किस श्रेणी में दिया जाता है, तो आपका आंसर होगा फ्रेंड्स पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, डबल स्टार मार्क कर लीजिए इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन है हमारा, भौतिक विज्ञान जिसे कि फ्रेंड्स हम फिजिक्स भी बोलते हैं, में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तीन लोगों को दिया गया, तीनों का नाम देख लेते हैं। एलन एस्पेक्ट जो कि फ्रांस के हैं, जॉन एफ क्लाउजर जो कि अमेरिका के हैं, एंटोन जिलिंगर ये ऑस्ट्रिया देश के हैं। ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, रसायन विज्ञान जिसे कि हम केमिस्ट्री भी बोलते हैं में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तीन लोगों को दिया गया है 2022 में नोबेल पुरस्कार रसायन विज्ञान के क्षेत्र में। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। तीनों वैज्ञानिकों के नाम देख लेते हैं। कैरोलिन बर्टोजी अमेरिका के हैं, बैरी शार्पलेस अमेरिका के हैं, के मो-, के मॉर्टन मेल्डल डेनमार्क के हैं। तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022। फ्रेंड्स मैं आपको आगे बता दूंगा कि नोबेल पुरस्कार क्यों दिया जाता है, किनकी याद में दिया जाता है और पहला नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था, मैं आपको आगे बताता हूँ। ठीक है, चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सवांते पैबो, जो कि स्वीडन के हैं। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को आप स्टार मार्क कर लीजिए, इनको चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार मिला है 2022 में, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि जो नोबेल पुरस्कार है वो क्यों दिया जाता है, तो आपको मैं बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, नोबेल पुरस्कार जो है ये अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है, जो कि स्वीडन के निवासी थे और इन्होंने डायनामाइट की खोज करी थी फ्रेंड्स। ठीक है, तो इन्हीं की याद में फ्रेंड्स नोबेल पुरस्कार का नाम पड़ा है, ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, चिकित्सा, भौतिक, रसायन, शांति, अर्थशास्त्र और साहित्य। ठीक है फ्रेंड्स, और आपसे पूछा जाए कि नोबेल पुरस्कार हर साल कब दिया जाता है, तो नोबेल पुरस्कार फ्रेंड्स हर साल दिया जाता है दस दिसंबर को, ये भी आपको याद रखना है। और पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे? दस दिसंबर उन्नीस सौ एक को, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, चौंसठवें रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ई, उपयुक्त सभी। सोथियारा छिम जो कि कंबोडिया के मनोचिकित्सक हैं, तदाशी हतोरी जापान के नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं, बर्न बर्नाडेट मैड्रिड फिलीपींस के बाल रोग विशेषज्ञ हैं, गैरी बेंचेगी फ्रांस फ्रांसीसी की पर्यावरण कार्यकर्ता है। ठीक है, मतलब इन चार लोगों को मिलेगा चौंसठवां रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022, ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि मैंने आपके लिए इस वीडियो में गिफ्ट रखा है। गिफ्ट में क्या होगा फ्रेंड्स, मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा जो मैं आपको अभी करवा रहा हूँ। तो फिर जो स्टूडेंट्स सही आंसर देंगे उनको हमारी तरफ से हमारी जो Current Affairs की किताब है फ्रेंड्स वो बिल्कुल गिफ्ट में दिया जाएगा दस स्टूडेंट को। तो फ्रेंड्स आपने वो टेस्ट जरूर अटैम्प्ट करना है। और फ्रेंड्स जो पिछली वीडियो में जो फ्रेंड्स लक्की स्टूडेंट थे उन, उनको हमारी तरफ से जो बुक है वो डिलीवर हो चुकी है फ्रेंड्स। ठीक है, जो भी लक्की स्टूडेंट थे तो फ्रेंड्स आप जरूर टेस्ट अटैम्प्ट करना फ्रेंड्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार 2019, 2020, 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। 2019 का जो राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार है ये दिया गया है शैलेंद्र सिंह को, 2020 वाला दिया गया है अनाद मिलिंद को, 2021 वाला दिया गया है कुमार शानू सानू को। ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 किसने जीता है? इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, कौशिक राजशेखर। कौशिक राजशेखर को फ्रेंड्स वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स ये है फोटो कौशिक राजशेखर की। फ्रेंड्स फोटो से मैं आपको इसलिए समझाता हूँ कि कोई भी चीज़ अगर आप फोटो से समझते हो वो हमेशा के लिए याद हो जाती है और समझने में आसान रहती है। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो की क्वालिटी पसंद आ रही है, कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। फ्रेंड्स आप सभी की डिमांड आ रही थी कि Ravi Sir आप लाइव आइए, तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ हमारा ब्लॉगिंग चैनल आ चुका है जिसका नाम है रवि अदिति ब्लॉग्स। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर जाके आप हमसे हमेशा के लिए जुड़ सकते हो और मुझे लाइव देख सकते हो मेरे ब्लॉगिंग चैनल के ऊपर, रवि अदिति ब्लॉग्स यूट्यूब पे जाके आप सर्च करिए और मेरी सारी वीडियोस वहाँ पे आप देख सकते हो। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत के किस राज्य को संस्कृति सर्वश्रेष्ठ गंतव्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, पश्चिम बंगाल राज्य को फ्रेंड्स अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार जिसका नाम है छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, नीलमणि फूकन। नीलमणि फूकन को फ्रेंड छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी। प्रित्जर पुरस्कार 2022 जीतने वाले पहले अफ्रीकी कौन बने हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, सही आंसर होगा ऑप्शन ए डाइबेडो फ्रांसिस केरे। इनको प्रित्जर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी जिशान ए लतीफ़ को रामनाथ गोयनका पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित ओ हेनरी पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए अमर अमर मित्रा ने, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। World press photo of the year 2022 का पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का option B Amber Bracken. Amber Bracken ने world press photo of the year 2022 का पुरस्कार जीता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। प्रतिष्ठित व्हिटली गोल्ड पुरस्कार 2022 किसने जीता है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी चारुदत्त मिश्रा ने जीता है व्हिटली गोल्ड पुरस्कार 2022। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है option B Shaileen Ford. Shaileen Ford ने मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता है, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दुनिया की सर्वश्रेष्ठ नर्स का पुरस्कार गार्जियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड 2022 किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, अन्ना काबले दुबा, जो कि केन्या की हैं। इन्होंने गार्जियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड 2022 जीता है, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो की क्वालिटी पसंद आ रही है, कंटेंट पसंद आ रहा है, Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। अगला क्वेश्चन, प्रतिष्ठित टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, फ्रैंक विल्जैक ने जीता है टेम्पल्टन पुरस्कार 2022। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को भी स्टार मार्क कर लीजिए। साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, एनी एनॉक्स, जो कि फ्रांसीसी लेखिका हैं। इन्होंने साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2022 जीता है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार प्रदान करता है स्वीडिश अकादमी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एबल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा option D, Dennis Parnell Sullivan ने एबल पुरस्कार 2022 जीता है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ जो एबल पुरस्कार होता है ये नॉर्वे का जो राजा होते हैं उनके द्वारा प्रतिवर्ष दिया जाता है। और साथ में आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, ये जो पुरस्कार है ये गणित के क्षेत्र में उल्लेखनीय काम करने वाले लोगों को दिया जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ये आपको याद गणित के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, कैरोलिना बिलावस्का, जो कि पोलैंड की हैं फ्रेंड्स। इन्होंने मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब जीत लिया है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, नीना गुप्ता को रामानुजन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन, स्टार मार्क कर लीजिए। किस भारतीय लेखिका ने पहली बार हिंदी उपन्यास जिसका नाम है रेत समाधि या बोल सकते हो टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, गीतांजलि श्री ने फ्रेंड्स हिंदी उपन्यास रेत समाधि के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 जीता है, ये आपको याद रखना है। इसे भी आप स्टार मार्क कर लीजिए। विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा option D, Cynthia Rosenzweig. Cynthia Rosenzweig को विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है, ये आपको याद रखना है। भारत के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, दामोदर मोजो को। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा कि सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड है। फ्रेंड्स, मैं आपको कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवाना चाहता हूँ। अगला क्वेश्चन, किस राज्य के सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को बाघों की आबादी दुगना करने के लिए 2022 का प्रतिष्ठित टी एक्स टू पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य का जो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे टी टू पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी को परम विशिष्ट सेवा मेडल और पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, नीरज चोपड़ा को। और ये भाला फेंक के खिलाड़ी हैं। 2022 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी 128 लोगों को कुल मिला के फ्रेंड्स पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ये आपको याद रखना है। 2022 में कुल चार लोगों को पद्म विभूषण दिया गया है, सत्रह लोगों को पद्म भूषण और 107 लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले मैंने आपको बताया था कि मैं आपसे दो क्वेश्चन का टेस्ट लेने वाला हूं, तो फिर दो क्वेश्चन वो आ चुके हैं और आपने अपना आंसर कमेंट बॉक्स में देना है कि दोनों क्वेश्चन का सही आंसर क्या है और आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है फ्रेंड्स वो भी आपने ज़रूर बताना है कॉमेंट बॉक्स में। और फ्रेंड्स साथ में जो हमारा ब्लॉगिंग चैनल है जहाँ पर आप Ravi Sir को लाइव देख सकते हो, Aditi Mam को लाइव देखते हो, तो उनको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। रवि अदिति ब्लॉग्स हमारे चैनल का नाम है। तो पहला क्वेश्चन है टेस्ट का, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार दो हज़ार बाईस में लगातार छठी बार किस शहर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है? चार ऑप्शन है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2022 से किस अभिनेत्री को सम्मानित किया गया है? चार ऑप्शन है आपके पास। दोनों क्वेश्चन का आंसर फ्रेंड्स आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने ये भी ज़रूर बताना है और रवि अदिति ब्लॉग्स को फ्रेंड्स आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब पर जाकर। उत्कृष्ट महिला मीडिया कर्मी के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए आरिफा जौहरी। आरिफा जौहरी को चमेली देवी जैन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में पहला पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश को। अगला question, Mother Teresa memorial award 2021 किस देश को मिला है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी डेनमार्क देश को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 मिला है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, भारत की किस सुरंग ने इंडियन बिल्डिंग कांग्रेस में बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का पुरस्कार जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। सही आंसर होगा ऑप्शन सी अटल सुरंग। अटल सुरंग जो कि हिमाचल प्रदेश में है, रोहतांग दर्रे में स्थित है, ये इसको बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का पुरस्कार मिला है। पहली बार दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर होगा ऑप्शन ए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को पहली बार दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय साहसी महिला पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी रिजवाना हसन। ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन, प्रतिष्ठित भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी हर्षाली मल्होत्रा को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। Next question, Netaji research bureau द्वारा नेताजी अवार्ड 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी शिंजो आबे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी चुना गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुविधा रजिस्टर में विभिन्न स्वास्थ्य सुविधाओं को जोड़ने के लिए किस राज्य ने आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश राज्य ने। अगला क्वेश्चन, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को मरणोपरांत पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी जापान। संत नामदेव राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन डी सत्यपाल मलिक को। नेक्स्ट क्वेश्चन, जापान के सर्वोच्च सम्मान supreme order of the chrysanthemum 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर होगा ऑप्शन बी शिंजो आबे को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ब्रिटेन की संसद ने किस भारतीय महिला को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए तनुजा नेसारी को। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, गणित श्रेणी में ब्रेक थ्रू पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी डैनियल स्पीलमैन, जो कि अमेरिका की हैं। और अन्य पुरस्कार विजेताओं के नाम देख लेते हैं। मौलिक मौलिक भौतिकी में Charles Bennett, Giles Brandreth, David Deutsch और पीटर शोर को दिया गया है। और जीव जीव विज्ञान में क्लिफोर्ड ब्रैंगविन और एंथोनी हाइमन को दिया गया है ये पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी उपयुक्त तीनों। डगलस डब्ल्यू डायमंड जो कि अमेरिका के हैं, बेन एस बर्नानके ये भी अमेरिका के हैं, फिलिप एच डाइविक ये भी अमेरिका के हैं। इन तीनों तीनों को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है 2022 में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी नैनसन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी एंजेला मर्केल, जो कि पूर्व जर्मन चांसलर हैं। अगला question, A I P H world green city पुरस्कार 2022 किस शहर ने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स ऑप्शन ए हैदराबाद शहर ने A I P H world green city पुरस्कार 2022 जीता है, ये आपको याद रखना है। हैदराबाद को यह पुरस्कार उनके तेलंगाना कुहरिता हरम प्रोग्राम के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित सजत रामानुजन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन सी यूनकिंग टैंग, जो कि चीन की हैं। अगला क्वेश्चन, गोलकीपर्स ग्लोबल गोल्स पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ई उपयुक्त सभी। तो उसका सही आंसर क्या होगा? जारा जोया, जो कि अफगानिस्तान अफगानिस्तान की हैं, वेनेसा नाकोटा युगांडा, राधिका बत्रा भारत भारत की हैं और उर्सुला वॉन डेर लियन यूके प्रमुख हैं। ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि अगर आपने सेम वीडियो इंग्लिश में देखना है तो आप रवि क्लासेस को सब्सक्राइब कर सकते हो सेम वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए। वहीं फ्रेंड्स, अगर आपने टॉपिक वाइज करंट अफेयर पढ़ना है हर दिन तो उसके लिए हमारा अलग से चैनल है जिसका नाम है Current Affairs बाय रवि। तो फ्रेंड्स, दोनों चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिए अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो। और फिर अगर आप इंग्लिश मीडियम चैनल स्टूडेंट हो तो रवि क्लासेस को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, जो हमारी बुक है उसे आप जरूर बाय कर लेना अगर आपको अपनी एग्जाम की तैयारी को मजबूत करना है तो। तो फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे हमारी किताब उपलब्ध है ये रवि Current Affairs बुक। अगला क्वेश्चन, मिस इंडिया यूएसए 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी आर्या वालवेकर। फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur 2022 से किस भारतीय को सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन ए शशि थरूर। अगला क्वेश्चन, किस साहित्यकार को उनकी हिंदी उपन्यास प्रमेय के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 प्रदान किया जाएगा? इस क्वेश्चन को आप स्टार मार्क कर लीजिए। सही आंसर होगा ऑप्शन सी भगवंत अनमोल। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित नोबेल शांति पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त तीनों, यानी कि एलेस बालियात्स्की जो कि बेलारूस के मानवाधिकार अधिवक्ता हैं, मेमोरियल रूसी मानवाधिकार संगठन है ये। तीसरा है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, ये यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन है, ये आपको याद रखना है। और क्यों दिया गया है? युद्ध अपराधों, मानवाधिकारों के हनन और सत्ता के दुरुपयोग का दस्ता दस्तावेजीकरण के लिए यह पुरस्कार दिया गया है, ये आपको याद रखना है। और कौन प्रदान करता है? नॉर्वेजियन नोबेल समिति द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है। किस हिंदी लेखक को उनकी ना, उनके नाटक महाबली के लिए इकतीसवें व्यास सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए असगर वजाहत, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी सिनी सदानंद शेट्टी, जो कि कर्नाटक की हैं। इनको मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब मिला है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार 2022 किस भारतीय नेशनल पार्क ने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, सही आंसर है ऑप्शन डी औरंग राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व, जो कि कहाँ पर है? असम में है, ये आपको याद रखना है। अगला question, digital human rights award 2022 किस देश के नागरिकों ने जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी यूक्रेन, ये आपको याद रखना है।
अगला question, Miss India world wide 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए खुशी पटेल। फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो एक एक क्वेश्चन है ना आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को दो से तीन बार देखो और एक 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 भी क्वेश्चन फ्रेंड्स आप मत छोड़ना, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है और सभी क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट लिए हैं मैंने। अगला question, the book of form and emptiness उपन्यास के लिए महिला फिक्शन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए रूथ ओजेकी। ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स मैं आपको इस वीडियो में कुल मिलाकर सत्तर क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, ठीक है। प्रतिष्ठित बोल्ट्जमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का friends option B Deepak Dhar. Deepak Dhar को बोल्ट्जमान पदक से सम्मानित किया गया है और ये पहले भारतीय बने हैं। अगला क्वेश्चन, ऑस्कर अवार्ड 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर है ऑप्शन ए विल स्मिथ ने। और मैं आपको बताना चाहता हूँ सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है कोडा को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता विल स्मिथ को मिला है किंग रिचर्ड के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है जेसिका चैस्टेन को। अगला क्वेश्चन, पुलित्जर पुरस्कार 2022 से किन भारतीय फोटोग्राफरों को सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ई उपयुक्त सभी। अदनान आबिदी, सना इरशाद मट्टू, अमित दवे और दानिश सिद्दीकी, इनको मरणोपरांत यह पुरस्कार मिला है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस भारतीय महिला अधिकार अधिकार कार्यकर्ता को चेंज मेकर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है इसको इस क्वेश्चन का friends option B Srishti Bakshi, ये आपको याद रखना है। शरणार्थियों का स्वागत करने के लिए यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी एंजेला मर्केल, जो कि पूर्व जर्मन चांसलर हैं। किस भारतीय मूल की महिला ने पहला महर, पहला महारानी एलिजाबेथ द्वितीय पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का friends option A Suella Suella Braverman, ये आपको याद रखना, ये इनकी फोटो है। अगला क्वेश्चन, किस भारतीय महिला वैज्ञानिक को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है option A doctor Swati Piramal, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार मार्क कर लीजिए। मानवता की सेवा के लिए लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान डी पैल रंगम डस्टन 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी दलाई लामा को। प्रतिष्ठित fellow of the American Academy of Neurology पुरस्कार 2022 के लिए किस भारतीय चिकित्सक को चुना गया है? सही आंसर होगा option C N V Sundara N V Sundarachari को।
आखिरी क्वेश्चन इस वीडियो का, प्रतिष्ठित लिबर्टी मेडल 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन डी वोलोदिमीर जेलेंस्की, जो कि यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, मैंने आपको 70 क्वेश्चन करवाए पुरस्कार और सम्मान टॉपिक से। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन के आंसर इसी वीडियो में अच्छे से समझ आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। फ्रेंड्स, मेरी कोशिश ये थी कि कम टाइम में मैं आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चन करवा दूँ। फ्रेंड्स, मैं वो मैंने आपको करवाया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो। और फ्रेंड्स, वहीं मैं आपको मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए या ई नोट्स चाहिए तो आप मेरे वेबसाइट से जाके ले सकते हो, जिसका नाम है W W W dot Ravi study I Q G K dot com. यहाँ पे लिख देता हूँ W W W dot Ravi study I Q G K dot com. ये मेरा वेबसाइट है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं जो भी वीडियो आपके लेकर आता हूँ उसके नोट्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप सभी की डिमांड आ रही थी, Ravi Sir आप लाइव आइए, लाइव आइए, हमें आपके कंटेंट से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स मैं लाइव आ चुका हूँ अपने ब्लॉगिंग चैनल पर। और मैं साथ में आपको ये बताना चाहता हूँ कि फ्रेंड्स आप हमारे साथ हमेशा के लिए जुड़ सकते हो हमारे ब्लॉगिंग चैनल पर, ठीक है, जिसका नाम है रवि अदिति ब्लॉग्स, ठीक है फ्रेंड्स। इसको आप जरूर सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स, ठीक है। रवि मैं हूँ, अदिति मेरी वाइफ है, और आप यहाँ पे हमारे डेली ब्लॉग्स देख सकते हो। मतलब फ्रेंड्स हमारी पूरी कोशिश ये रहती है कि हम आपको जो भी कंटेंट दें अच्छा कंटेंट दें। तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को जरूर सपोर्ट करिए फ्रेंड्स, ठीक है। हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं आपको फ्री में बेस्ट कंटेंट देने की कोशिश करता हूँ। और फ्रेंड्स जो हमारी बुक है Current Affairs की और जो हमारी बुक है जीके की, ठीक है, जीके वाली बुक जो है फ्रेंड्स वो है हमारी पचास हज़ार जीके वाली बुक, मतलब रवि जीके बुक पचास हज़ार क्वेश्चन वाली बुक। ये बुक आपको सिर्फ और सिर्फ फ्लिपकार्ट और अमेज़न पे ही मिलेगा, तो वहाँ से जाके आप इन बुक को खरीद सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और फ्रेंड्स आप हमें टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हो हमसे, Ravi study I Q G के नाम से है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.